साथियों, आज इस वीडियो में हम SSC GD UP police 2023 के लिए General knowledge के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं। डेली क्लास देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। सभी साथी वीडियो को लाइक और अपने सभी यार दोस्तों को भी शेयर जरूर कर देना। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। फर्स्ट क्वेश्चन, मेनिंजाइटिस रोग किसको प्रभावित करता है? ए वृक्क, बी यकृत, सी हृदय, डी मस्तिष्क। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी मस्तिष्क को मेनिंजाइटिस रोग प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर सेल को बनाने में किस तत्व का प्रयोग होता है? A magnesium, B sodium, C calcium, D silicon. इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी सिलिकॉन का प्रयोग सौर सेल को बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हजामत का शीशा कौन सा है? ए उत्तल, बी अवतल, सी समतल, डी परवली। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी अवतल हजामत का शीशा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? ए सफेद सीमेंट, बी सफेद lead, C zinc oxide, D plaster of Paris. इसका सही उत्तर होगा option D plaster of Paris का प्रयोग टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले में मोहनजोदड़ो स्थित है? A Larkana, B Montgomery, C Sindh, D Udhampur. इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए लरकाना जिले में मोहनजोदड़ो स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यभरण की नीति को किसने प्रारंभ किया? A Lord Hardinge, B Lord Clive, C Lord Bentinck, D Lord Dalhousie.
इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी लॉर्ड डलहौजी ने राज्य अपहरण की नीति प्रारंभ की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने के बाद आंदोलन के नेता के रूप में उनका स्थान किसने लिया? A Abbas Tyabji, B Abul Kalam Azad, C Jawaharlal Nehru, D Vallabh Bhai Patel. इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए अब्बास तैयबजी ने गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने के बाद नमक सत्याग्रह आंदोलन का नेतृत्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने शचीन्द्र सन्याल द्वारा स्थापित हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का नाम बदलकर हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन कर दिया था? A Ras Bihari Bose, B Batukeshwar Dutt, C Sardar Bhagat Singh, D Chandrashekhar Azad. इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी चंद्रशेखर आजाद ने शचीन्द्र सन्याल द्वारा स्थापित हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का नाम बदलकर हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किसके संविधान से ली गई है? A Japan, B Canada, C Germany, D Australia. इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया से भारतीय संविधान में समवर्ती सूची ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2018 में क्रिकेट महेंद्र सिंह धोनी को कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया? A Padma Bhushan, B Padmashri, C Padma Vibhushan, D Khel Ratna. इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए पद्म भूषण पुरस्कार महेंद्र सिंह धोनी को जनवरी 2018 में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायती राज व्यवस्था में स्थानीय स्वशासन की व्यवस्था कैसी होती है? ए ग्राम, ब्लॉक, जिला और राज्य स्तर पर चार स्तरीय व्यवस्था। बी ग्राम, ब्लॉक और जिला स्तर पर तीन स्तरीय संरचना। सी ग्राम और ब्लॉक स्तर पर द्विस्तरीय व्यवस्था। डी ग्राम स्तर पर एक स्तरीय व्यवस्था।
इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी ग्राम, ब्लॉक और जिला स्तर पर तीन स्तरीय संरचना पंचायती राज व्यवस्था में स्थानीय स्वशासन की व्यवस्था होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूपेन हजारिका सेतु का निर्माण किस राज्य में किया गया? A Gujarat, B Karnataka, C Assam, D Bihar. इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी असम में भूपेन हजारिका सेतु का निर्माण किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य मानवाधिकार आयोग अपनी वार्षिक रिपोर्ट किसे देता है? ए राज्य सरकार को, बी केंद्रीय सरकार को, सी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को, डी राज्यपाल को। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए राज्य सरकार को राज्य मानवाधिकार आयोग अपनी वार्षिक रिपोर्ट देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आतंकवादियों ने भारतीय संसद पर हमला कब किया था? ए 13 दिसंबर 2008, बी 11 सितंबर 2005, सी 13 दिसंबर 2001, डी 13 मार्च 2001। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी 13 दिसंबर 2001 को आतंकवादियों ने भारतीय संसद पर हमला किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ का मुख्यालय है? A Bharat, B Nepal, C Pakistan, D Sri Lanka. इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी नेपाल में दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ का मुख्यालय है। साथियों, आज की क्लास यहीं पर ऑफ करते हैं। आपको आज की क्लास कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। जाने से पहले एक बार वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं कल फिर एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।